हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल RAMGARH TECH में। दोस्तों, आज का बहाली का अपडेट जो निकाला गया है झारखंड के जिला रामगढ़ के तरफ से निकल कर आया, जिसमें पदों की संख्या 1550 बताई जा रही। तो मैं बता दूं, सुरक्षा कर्मी का बहाली यहां पर निकल कर आया रामगढ़ जिला से, और इसमें क्वालिफिकेशन जो होगा नाइन्थ पास से लेकर टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन सभी लोग फॉर्म को भर सकेंगे। तो कहां से भरना है फॉर्म को, किस तरह से इसका आवेदन होगा और क्या नियम होगा, पूरा डिटेल में बताएंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं अपने चैनल में वीडियो अपलोड किया हूं जिसमें मैं जामताड़ा जिला का बहाली का अपडेट रोजगार मेला का बताया हूं और रांची जिला का रोजगार मेला का अपडेट बताया हूं, जिसका 30 और 31 अक्टूबर को होने वाला है। तो अगर आप उस मेला में शामिल होना चाहते हैं, रोजगार पाना चाहते हैं, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, वहाँ पर उसका लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को भी देख सकेंगे। तो चलिए इस वीडियो को बिना टाइम गंवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं आपके सामने इसका एडवर्टाइजमेंट खुल चुका है। ये एडवर्टाइजमेंट जो निकल कर आया है आप यहाँ पे देख सकते हैं, शनिवार 27 अक्टूबर 2018 प्रभात खबर न्यूज़पेपर रांची जिला की तरफ से निकल कर आया है। तो 27 अक्टूबर 2018 के न्यूज़पेपर में आप रांची जिला के न्यूज़पेपर में देख सकते हैं, 15वें पेज नंबर पर आपको ये एडवर्टाइजमेंट देखने को मिल जाएगा। और देखिए इसका एडवर्टाइजमेंट आप खोलेंगे तो आप नीचे में आएंगे तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ देखने को मिलेगा। तो ये अपडेट जो निकाला गया है आप यहाँ पर देख सकते हैं, झारखंड सरकार श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग जिला नियोजनालय रामगढ़ भर्ती कैंप। तो यहाँ से इसका एडवर्टाइजमेंट निकल कर आया है, जो कि जिला नियोजनालय रामगढ़ भर्ती कैंप यहाँ पर लगाया जा रहा है। तो चलिए क्या खबर है, कैसे फॉर्म को भरना पूरा डिटेल में बताएंगे। तो देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ है, राज्य के शिक्षित बेरोजगार युवाओं को निजी क्षेत्र में प्रतिष्ठान में नियोजन प्राप्त कराने का अवसर उपलब्ध कराने के उद्देश्य से झारखंड सरकार श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग के तत्वावधान में जिला नियोजनालय द्वारा भर्ती कैंप 2018 का आयोजन 31 अक्टूबर 2018 को पूर्वाह्न साढ़े दस बजे से अपराह्न तीन बजे तक स्थानीय जिला नियोजनालय रामगढ़ परिसर में किया जाना। तो बताया जा रहा है कि 31 अक्टूबर 2018 को साढ़े दस बजे सुबह से दोपहर तीन बजे तक यहाँ जिला नियोजनालय के स्थानीय रामगढ़ परिसर में आपका भर्ती कैंप लगाया जाएगा, जिसमें सिक्योरिटी गार्ड का बहाली का अपडेट निकाला गया। तो सिक्योरिटी गार्ड का यहाँ पर बहाली होगा और इसमें जो क्वालिफिकेशन बताया गया नाइन्थ पास। तो चलिए हम आपको बताते हैं कहाँ का यहाँ पर बहाली आने वाला है। अगर मान लीजिए इस फॉर्म को भरते हैं तो आपको कहाँ बहाली मिलेगा वो हम आपको बताते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो अपडेट निकाला गया, देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा नियोजन का नाम एवं पता। तो ये नियोजन जो निकल कर, ये बहाली जो निकल कर आया है, यहाँ पर लिखा हुआ है G four S security solution private limited Jamshedpur. तो ये बहाली का अपडेट जमशेदपुर के कंपनी की तरफ से निकाला गया है, जिसमें आपको पद का नाम सिक्योरिटी गार्ड सुरक्षाकर्मी का बहाली यहाँ पर निकाला गया। और पदों की संख्या देखिए 500 यहाँ पर पदों की संख्या 9वीं क्लास पास वालों के लिए बनाई गई है। उसके बाद 1000 पदों की संख्या यहाँ पर टेंथ क्लास पास वालों के लिए बनाई गई है और 50 यहाँ पर टेंथ क्लास पास से ऊपर जो होंगे वो लोग के लिए यहाँ पर बनाई है। टोटल 1550 यहाँ पर बहाली का अपडेट निकाला गया। उम्र सीमा की बात कर ले तो देखिए यहाँ पर सभी में 18 से 35 साल तक के लोग फॉर्म को भरेंगे, तो 18 से 35 साल तक के लोग यहाँ पर बहाली को अप्लाई करेंगे। और यहाँ पर देखिए जो प्रति महीना आपको सैलरी मिलेगा निन्यानवे सौ रुपया पहले नाइन्थ क्लास वाले लोग को मिलेगा। उसके बाद अगर आप टेंथ क्लास पास है तो आपको छियानवे सौ चौदह रुपया मिलेगा। और अगर उससे ऊपर से आप अगर होंगे पढ़ाई में, अगर आप क्वालिफिकेशन में होंगे तो आपको ग्यारह हज़ार तिरानवे रुपया यहाँ पर प्रति महीना मिलने वाला है। और देखिए इस फॉर्म को भरने के लिए आपको हाइट मांगा गया है, तो हाइट को आप देख लीजिए। यहाँ पर देखिए हाइट एक सौ बासठ सेंटीमीटर यहाँ पर आपको मांगा जा रहा है। और उसके अलावा आप देख सकते हैं एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर यहाँ पर अगर आप नोएडा लोकेशन से है तो भर सकते हैं, चेन्नई लोकेशन से है तो आप यहाँ पर एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। तो यहाँ पर एरिया वाइज सेंटीमीटर बताया गया है। और फॉर्म को किस तरह से भरना है, क्या नियम है, चलिए बताते हैं। यहाँ पर देखिए आपको लिखा हुआ भी नजर आ रहा होगा, योग्य एवं इच्छुक उम्मीदवार जो पूर्व से निबंधित नहीं हुए अपने निकटतम नियोजनालय में अथवा झारखंड रोजगार एनआईसी पर अपना निबंधन कराते हुए उपरोक्त भर्ती कैंप नियोजन के प्रतिनिधित्व के समक्ष अपनी मूल प्रमाण पत्र एवं उसकी छायापत्री तथा बायोडाटा दो के साथ साक्षात्कार हेतु उपस्थित होंगे। तो बोला जा रहा है कि अगर आप अपने नज़दीकी जिला नियोजनालय में रजिस्ट्रेशन करवाए हैं तो आप यहाँ शामिल हो सकते हैं, अगर नहीं करवाए हैं तो आप झारखंड रोजगार N I C dot in में जाकर करवा सकते हैं। या फिर अगर आपको नहीं आता है रजिस्ट्रेशन करना तो मेरे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, वहाँ पे एक वीडियो का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके वीडियो को देखिए और आप सीख जाइएगा ऑनलाइन किस तरह आप घर बैठे इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन करके वहाँ से एक प्रिंट मिलेगा आपको जिला नियोजनालय का कार्ड का, उसको प्रिंट ले लेना, आपको दो बायोडाटा ले लेना, दो फोटो ले लेना और अपना क्वालिफिकेशन का दो दो जेरोक्स कराकर आपको इस भर्ती कैंप में शामिल हो जाना। और देखिए इसका टाइमिंग सुबह साढ़े दस बजे से तीन बजे दोपहर तक आप यहाँ पे शामिल हो सकते हैं और फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से इसका फुल एडवर्टाइजमेंट निकाला गया है। अगर आप चाहे पूरा डिटेल में देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, वहाँ पे इसका लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके पूरा डिटेल में देख सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही अपडेट दूंगा। अगर आपको वीडियो में कुछ समझ नहीं आया होगा तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई करने का जरूर कोशिश करूंगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कीजिएगा और ऐसी अपडेट पाने के लिए चैनल के साथ बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए आज के लिए इजाज़त चाहूँगा, कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा अपना, टेक केयर, बाय।